जय माता दी दोस्तों, माता रानी आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण करें और आप जीवन में खूब सारी तरक्की करें। इसी के साथ आज का जो वीडियो है वो मैं शुरू कर रही हूँ। दोस्तों, आज के वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ हरतालिका तीज व्रत में जो चार पहर की पूजा का शुभ मुहूर्त है वो क्या होने वाला है, साथ ही साथ पारण जो है वो आपको कब करना है, चौकी जो है वो कब हटाना है और जो पानी है वो आपको कब पीना है। आज के वीडियो में संपूर्ण जानकारी जो है वो आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहली बात, जो हरतालिका तीज व्रत है वो आने वाली 6 सितंबर को दिन शुक्रवार को पूरी विधिवत रूप से किया जाएगा। ऐसे में जो चार पहर की पूजा है वो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण होती है। तो सबसे पहली जो पूजा है वो प्रदोष काल में की जाती है। अब प्रदोष काल में पूजा जो है वो कितने टाइम करना है, तो 6 तारीख को शाम को पहली पूजा होगी छः बज के तेईस मिनट से लेकर रात्रि नौ बज के दो मिनट तक। ये पहले पहर की पूजा होगी। दूसरे पहर की जो पूजा है वो रात्रि को नौ बज के दो मिनट से लेकर रात्रि बारह बज के पंद्रह मिनट तक जो पूजा है वो होगी। ये आपका दूसरे पहर की पूजा है। तीसरे पहर की पूजा जो है वो रात्रि को बारह बज के पंद्रह मिनट से लेकर सुबह तीन बज के बारह मिनट का जो शुभ मुहूर्त है वो ये तीसरे पहर की पूजा है। और आखिरी पहर यानी कि चौथे पहर की जो पूजा है वो सुबह तीन बज के पंद्रह मिनट से लेकर छः बजकर अठारह मिनट का जो समय है ये चौथे पहर की पूजा है और यही पूजा जो है वो सबसे लास्ट पूजा होगी, चौथे पहर की पूजा है। तो ये जो चार पहर की पूजा का मुहूर्त है वो इसी प्रकार से है। अब मैं अगर बताऊं कि पारण जो है वो आपको कब करना है, तो पारण जो है ये जो चार पहर की पूजा हो जाती है छः बज के अठारह मिनट के बाद, इसके बाद जो पारण है वो आपको करना होता है। तो पारण को जब आप करेंगे तो पहले आपको श्रृंगार लेना होता है, दान पुण्य जो है वो निकालना होता है, जो भी शिवलिंग है उनको विसर्जन करना होता है और उसके बाद ही जो पारण है वो किया जाता है। अब पारण के लिए मैंने एक वीडियो बना दिया है कि आपके यहाँ जिस भी प्रकार से खीरा खाकर, प्रसाद खाकर या पंजीरी जो है वो खाकर पारण किया जाता है, तो आपको पारण जो है वो करना चाहिए। जो चौकी है वो कब हटानी है, तो देखिए जो चौकी है वो आपको छः बज के अठारह मिनट के बाद हटानी है, क्योंकि जो चार पहर की पूजा है वो सुबह तीन बज के बारह मिनट से लेकर छः बज के अठारह मिनट तक होगी। तो ये चौथे पहर की पूजा है और इसके बाद आपको जो पार्थिव शिवलिंग है उनका विसर्जन करना होता है। बस उसी समय आपको जो चौकी है वो हटानी होती है। तो सबसे पहले आपको फुलेरा जो है वो हटाना है, उसके बाद पार्थिव शिवलिंग जो है वो हटा के एक तरफ रख लीजिए टोकरी में जहाँ आपको विसर्जन करना है। तो जिस समय आप ये शिवलिंग हटा रही हैं, जिस समय फुलेरा हटा रही हैं, इसी समय आपको जो चौकी है वो हटा देनी होती है। तो जो चौकी हटाने का सही समय है वो आप मान लीजिए छः बज के अठारह मिनट से लेके सात बजे तक जो चौकी है वो हटा दें, इससे पहले ही हटा दें। मेरा यही कहना है कि इससे पहले ही हटा दें। अगर तीन बज के बारह मिनट से जो मुहूर्त है वो शुरू होगा चौथे पहर का और छः बज के अठारह मिनट तक मुहूर्त जो है वो है, तो जो तीन बज के बारह मिनट से चार बजे तक आप हर हालत में पूजा जो है वो कर लें और पाँच बजे जिस समय चिड़िया बोल ना पाएँ उस समय ही आपको जो चौकी है वो हटा देना चाहिए और जो पार्थिव शिवलिंग है उनका विसर्जन कर देना चाहिए। अब बहुत सारे लोग जो मुहूर्त के हिसाब से बिल्कुल चलते हैं तो मैं उनको बता दे रही हूँ कि छः बज के अठारह मिनट के बाद आप कभी भी चौकी जो है वो हटा सकते हैं और जो चौकी है वो हटाने के मान लीजिए बाद जो शिवलिंग है वो तुरंत विसर्जन कर दें। अगर आप घर पे विसर्जन कर रहे हैं मान लीजिए तो आप अपने घर में जो भी खाली गमले हैं उसमें विसर्जन कर सकते हैं मिट्टी में दबा के, या आप बड़े से बर्तन में पानी लेके जो है उसमें विसर्जन कर सकते हैं। आप किसी भी नदी, नीर, तालाब में विसर्जन कर सकते हैं या आप चाहें तो धरा विसर्जन कर सकते हैं। कहीं भी जगह नहीं है तो कोई ऐसी जगह जहाँ पे किसी के पैर ना पड़े वहाँ पे किसी पेड़ के नीचे गड्ढा खोद के वहाँ पे भी विसर्जन जो है वो किया जाता है। लेकिन पार्थिव शिवलिंग का विसर्जन पानी में किया जाए तो ये सबसे ज़्यादा उत्तम है। तो आप ये चीज़ जो है वो देख लीजिए। पानी जो है वो आपको कब पीना है, तो पानी देखिए जब जो पार्थिव शिवलिंग है उनका विसर्जन हो जाएगा, दान पुण्य निकल जाएगा, उसके बाद आप पानी जो है वो पी सकते हैं। तो जैसे ही सूर्य भगवान निकल आए और उसके बाद ही आपको जो पानी है वो पी लेना है। तो आप पानी सात बजे भी पी सकते हैं, साढ़े छः बजे जो है वो भी पी सकते हैं। इस समय जो पानी है वो आपको पी लेना है। और मैं समय इसलिए नहीं बता रही हूँ क्योंकि जो पूजा का शुभ मुहूर्त है, चौथे पहर की पूजा का जो शुभ मुहूर्त है वो तीन बज के बारह मिनट से छः बज के अठारह मिनट तक है। तो इस समय पूजा हो जाने के बाद में पार्थिव शिवलिंग का विसर्जन कर दें और जो भी दान पुण्य है वो निकाल दें। उसके बाद आराम से व्रत का पारण करें और पानी जो है वो पिएं। तो उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आप सबके लिए काफ़ी ज़्यादा मददगार रहा होगा। वीडियो पसंद आया है तो आप मुझे सपोर्ट ज़रूर करें इस चैनल को सब्सक्राइब करके। आज का वीडियो यहीं पे समाप्त कर रही हूँ दोस्तों। जय माता दी।